हेलो एवरीवन, तो आज फिर से स्वागत है मेरे ऑनलाइन क्लास में। तो आज हम देखेंगे कि dipole मोमेंट जो हम निकाल रहे थे, तो ये है आज का क्लास। तो देखो, पिछले क्लास में मैंने बताया था कि एक dipole के लिए कितना इलेक्ट्रिक फील्ड जनरेट होता है। इसके टू केसेस हम देखे थे, एक था एक्सियल पॉइंट पे और एक था इक्विटोरियल पॉइंट पे। ठीक है, यहाँ पे देखो, एक है एक्सियल पॉइंट पे। एक्सियल पॉइंट पे जो वैल्यू हमको मिला था 1 by this 2p by r cube, याद रखो 2p by are cube, और जहाँ पे p है dipole मोमेंट, और ये जो है इक्विटोरियल प्लेन पे ये जो लाइन था उसमें मिला था हमको p by are cube. ठीक है, तो देखो ऐसा भी तो हो सकता है कि एक dipole है, अब कोई भी एक पॉइंट है जहाँ पे हमको इलेक्ट्रिक फील्ड निकालना है, अब वो ना तो एक्सियल पॉइंट पे है और ना ही इक्विटोरियल पॉइंट पे है। ठीक है, ना ही उसके एक्सिस के ऊपर है, ना कि इक्विटोरियल प्लेन <clears throat> के ऊपर है, मतलब कहीं कोई भी एक एनी पॉइंट के लिए। ठीक है, for any point if we have to calculate the electric field intensity what we have to do, तो तब हम क्या करेंगे। तो देखो उसी बारे में आज का क्लास है, electric field at any point due to an electric dipole। तो कोई भी पॉइंट के लिए, तो देखते हैं क्या है। Consider an electric dipole AB of small length. तो देखो यहाँ पे ये डायग्राम को अच्छे से देखो, यहाँ पे AB जो है, AB ये है dipole, ये हमारा मेन dipole, और इसका dipole मोमेंट है P। देखो यहाँ पे लिखा हुआ है P, और इसका डायरेक्शन है A to B, क्योंकि मैंने बताया था direction of the dipole moment is from negative charge to positive charge. तो यहाँ से यहाँ पे ये P है, और इसके मिडिल पॉइंट से r distance में एक पॉइंट है P, okay, this point, और ये dipole मोमेंट के साथ थीटा एंगल कर रहा है। ठीक है, देखो ये dipole मोमेंट P इसके साथ थीटा एंगल कर रहा है, ये वाला जो R है। ठीक है, तो ये P point पे हमको निकालना है इलेक्ट्रिक फील्ड इंटेंसिटी। ठीक है, तो इसके लिए हम क्या करेंगे, ये जो dipole मोमेंट है इसको हम दो हिस्सों में डिवाइड कर देंगे। ठीक है, जैसे हम एक वेक्टर को रिजॉल्व करते हैं वैसे ही हम ये जो P है इसको रिजॉल्व कर देंगे। ऐसे रिजॉल्व करेंगे कि अच्छा देखते हैं कि क्या होता है। देखो, dipole moment P of the dipole can be resolved into two components. देखो एक कंपोनेंट है P cos theta along OP। देखो यहाँ पे जो है ये AB है हमारा मेन dipole, और ये है एंगल थीटा। ठीक है, तो जिस तरफ थीटा होता है उस तरफ होता है कॉस कंपोनेंट। तो ये जो A1 B1 है, ठीक है, A1 B1 ये हमारा हो गया P cos theta. ठीक है, और इसके नॉर्मल ये जो A2 B2 है ये हो गया P sin theta.
तो हमने क्या किया, एक dipole था, dipole का हमने दो हिस्सों में बांट दिया। क्यों बांटा? क्योंकि अभी पता चलेगा। तो हमने एक P cos theta बना लिया, एक P sin theta बना लिया। अब दो dipole हो गए, एक dipole से दो dipole हो गए, ठीक है। अब ध्यान से देखोगे, अगर ये वाले देखोगे A1 B1, ये dipole अगर देखोगे तो देखो इसके ऊपर ये जो P point है ये एक एक्सियल पॉइंट है, है ना, क्योंकि A1 B1 ये है इसका एक्सिस और ये हो गया उसका एक एक्सियल पॉइंट। तो यहाँ से हम निकाल सकते हैं, पहले लास्ट क्लास में जो मैंने पढ़ाया था वहाँ से हम इसमें निकाल सकते हैं कितना इलेक्ट्रिक फील्ड हो रहा है। और दूसरा है A2 B2 जो है, इसके ऊपर देखो ये P point एक इक्विटोरियल पॉइंट है, मतलब इक्विटोरियल लाइन पे एक पॉइंट है, ठीक है। देखो A2 B2 ये जो dipole हमको मिला जो कि है P sin theta, तो ये इसके लिए ये P point हो गया एक इक्विटोरियल पॉइंट। तो अब हम कैलकुलेट कर सकते हैं। देखो तो इसके देखो यहाँ पे लिखा है P lies on the axial line of dipole A1 B1, जो मैंने अभी कहा। तो एक्सियल पॉइंट का जो फॉर्मूला था उस हिसाब से हम करेंगे। तो देख लो पिछले क्लास का फॉर्मूला क्या था एक्सियल पॉइंट का। देखो ये एक्सियल पॉइंट पे था, इसका फॉर्मूला ये अप्रोक्सीमेशन के बाद आया था ये 1/4 pi epsilon 0 2p by r cube, ठीक है। तो p हो गया dipole मोमेंट। और अब हमारे क्लास में dipole मोमेंट क्या है, p cos theta, क्योंकि ये A1 B1 जो है ये है p cos theta. अब मेन तो dipole ये p है, इसको हमने तोड़ दिया दो हिस्सों में, तो p cos theta है यहाँ पे। तो ये जो देखो, तो फिर ये 2p cos theta by r cube, ठीक है, ये हो गया। और A2 B2 के लिए, ये A2 B2 जो dipole है उसके लिए P है एक इक्विटोरियल पॉइंट, देखो लिखा हुआ है। तो इक्विटोरियल पॉइंट पे क्या फॉर्मूला था, ये था हमारा देखो P by are cube था, ठीक है। तो इसमें अब क्या होगा, इसमें हो जाएगा P sine theta by r cube. क्यों? क्योंकि A2 B2 जो है ये वाला, ये है P sine theta, ठीक है। तो एक dipole के लिए P point है एक्सियल पॉइंट और दूसरा dipole के लिए P point है एक इक्विटोरियल पॉइंट, इसलिए अलग अलग फार्मूला से हमको दोनों मिला है, दो इलेक्ट्रिक फील्ड हमको मिला है। तो एक मिला है देखो यहाँ पे U1, ठीक है, ये A1 B1 dipole के लिए U1 field मिला है और A2 B2 dipole के लिए मिला है E2, ठीक है। इसका डायरेक्शन भी वैसे ही हमको मिला है, जैसे अगर पिछले लेक्चर को देखोगे तो वहाँ से यहाँ डायरेक्शन का पता चलेगा कि किस डायरेक्शन में ये है, ठीक है, ओके। अब देखो E1 और E2 तो मिल गया। अच्छा, डायरेक्शन के बारे में बता ही देता हूँ थोड़ा सा। देखो यहाँ पे देखो जो एक्सियल पॉइंट है, देखो यहाँ पे नेट इलेक्ट्रिक फील्ड इधर होगा, है ना, इधर मतलब माइनस क्यू से प्लस क्यू की तरफ। तो यहाँ भी देखो ऐसा ही होगा, इस डायग्राम में देखो, देखो ये माइनस प्लस, तो बेसिकली dipole मोमेंट की दिशा में, तो ये इधर A1 to B1 है dipole मोमेंट की दिशा, तो इधर ही है देखो U1। और ये वाला भी देख लो <clears throat> कि जो इक्विटोरियल है। देखो dipole मोमेंट का डायरेक्शन है -q to +q, और नेट इलेक्ट्रिक फील्ड का डायरेक्शन देखो क्या मिल रहा है यहाँ, इधर P से x dash की तरफ, मतलब opposite to the electric dipole moment. तो यहाँ भी वैसे ही होगा कि A2 B2 ये जो है इलेक्ट्रिक dipole मोमेंट का डायरेक्शन, तो इसके बिल्कुल अपोजिट होगा, इसीलिए देखो ये अपोजिट साइड में हुआ है इस तरफ, ठीक है। तो इस तरह से डायरेक्शन का पता चलता है। अब ये जो मिला है E1 और E2, अब दो एक पॉइंट पे दो हमको मिल गया है इलेक्ट्रिक फील्ड इंटेंसिटी। अब हम दोनों को वेक्टोरियली ऐड करेंगे, ठीक है, वेक्टोरियली हम ऐड कर देंगे, जैसे पैरेललोग्राम लॉ में करते हैं। पैरेललोग्राम जो थ्योरम है दो वेक्टर्स को ऐड करने का, उस हिसाब से हम इसका रिजल्टेंट निकालेंगे। तो देखो एक पैरेललोग्राम जैसा हमने बनाया है, ये बेसिकली एक रेक्टेंगल बन गया है क्योंकि 90 डिग्री है, E1 और E2 के बीच में एंगल है 90 डिग्री, और ये है उसका रिजल्टेंट, ये वाला PM, ठीक है, ये E जो है ये होगा रिजल्टेंट। तो रिजल्टेंट कैसे निकलेगा देखो, तो वेक्टोरियली हमने इसको ऐड कर दिया, ये है net electric field intensity at point P। तो ये सिंपली हो गया root over of E1 square plus E2 square, क्योंकि देखो याद रखो कि पैरेललोग्राम लॉ का जो था वो था resultant R equal to root over A square plus B square plus 2ab cos theta, ये फॉर्मूला था जहाँ पे थीटा था दो वेक्टर के बीच में एंगल। अब यहाँ पे दो वेक्टर के बीच में एंगल है 90 डिग्री, तो कॉस थीटा यानी कि कॉस 90 डिग्री हो जाता है 0, इसीलिए वो टर्म चला जाता है, सिर्फ रह जाता है root over of A square plus B square. वैसे ही यहाँ पे हो रहा है E equal to root over of E1 square plus E2 square. अब बस E1 और E2 का जो वैल्यू हमने यहाँ पे निकाला है ये दोनों ये पुट कर दो, ठीक है, और बहुत ही आसान से कैलकुलेशन कर सकते हो उसमें, ठीक है, इस तरह से आ रहा है। और यहाँ पे एक फॉर्मूला हमारा यूज़ होगा कि cos square theta plus sine square theta equal to 1, ये फार्मूला यूज़ होगा। तो इस फार्मूला यूज़ करके तुम ये रिजल्ट हमको मिल जाता है E equal to this. ये बहुत ही इंपॉर्टेंट एक रिजल्ट है, यहाँ पे इसको मैंने बॉक्स करके रखा हुआ है। तो ये हो गया हमारा magnitude of the net electric field at point P। अब अगर डायरेक्शन की बात करें कि डायरेक्शन किस दिशा में होगा, इसका डायरेक्शन, तो हमने मान लिया कि मान लो E1 जो वेक्टर है उसके साथ अल्फा एंगल करके ये है, ये हमने मान लिया। तो अगर ये होता है तो फिर हमको tan alpha अगर हम निकालें, tan इस ट्रायंगल के देखो ये PKM ये जो ट्रायंगल है इसमें tan alpha equal to हम लिख सकते हैं MK divided by PK, क्योंकि परपेंडिकुलर बाय बेस होता है, ठीक है, तो MK divided by PK हम लिख सकते हैं। अब MK जो है वो है बेसिकली E2 का मैग्नीट्यूड, देखो ये है E2, तो E2 का मैग्नीट्यूड मतलब कि E2 vector का मैग्नीट्यूड मतलब होता है उसका लेंथ, वेक्टर का लेंथ।
तो ये हो जाएगा E2 का मैग्नीट्यूड और ये वाला हो जाएगा PK हो जाएगा E1 का मैग्नीट्यूड। तो देखो यही लिखा हुआ होगा, देखो tan alpha equal to MK by PK, so E2 का मैग्नीट्यूड बाई E1 का मैग्नीट्यूड। अब E1 और E2 का वैल्यू जो मैग्नीट्यूड हमने निकाला है ये यहाँ पे पुट कर दो, ये दोनों पुट कर दिया तो हमको मिल जाएगा tan alpha equal to half tan theta. तो बस ये जो फॉर्मूला है यहाँ से हमको पता चलता है कि अल्फा कितना होगा, मतलब कि डायरेक्शन किस तरफ होगा नेट इलेक्ट्रिक फील्ड का। तो ये हमारा हो गया electric field intensity due to a dipole at any point, ठीक है, ये हमने कर दिया। अब इसके बाद देखते हैं नेक्स्ट टॉपिक क्या है। नेक्स्ट टॉपिक है electric dipole in uniform electric field. तो यहाँ पे क्या है कि एक इलेक्ट्रिक dipole है <clears throat> लेकिन वो मतलब ऐसी जगह में है जहाँ पे ऑलरेडी एक इलेक्ट्रिक फील्ड है। जैसे इस डायग्राम में देख सकते हो कि ये जो एरिया है इसमें एक इलेक्ट्रिक फील्ड काम कर रहा है E, और इसका डायरेक्शन है लेफ्ट टू राइट, यहाँ पे देख सकते हो, ठीक है, इधर से इधर को जा रहा है। तो ये जो इलेक्ट्रिक फील्ड एरिया है जहाँ पे इलेक्ट्रिक फील्ड ऑलरेडी एक है, यहाँ पे एक dipole हमने रख दिया, ये AB dipole है, यहाँ पे माइनस क्यू, यहाँ पे देखो प्लस क्यू, और इसका dipole मोमेंट होगा P minus Q to plus Q, ये P हो गया इसका dipole मोमेंट। और ये जो dipole मोमेंट है वो थीटा एंगल कर रहा है इलेक्ट्रिक फील्ड के साथ, यहाँ पे दिख रहा है ना थीटा एंगल। और dipole का लेंथ वही है 2a जो हम नॉर्मली लेते हैं यहाँ पे। तो यहाँ पे क्या होगा कि ये सिचुएशन को समझो, यहाँ पे होगा क्या, देखो मैंने बताया था पहले कि अगर कोई इलेक्ट्रिक फील्ड जहाँ पे है वहाँ पे अगर हम एक चार्ज रखें तो वो चार्ज एक फोर्स एक्सपीरियंस करेगा, ठीक है। एक इलेक्ट्रिक फील्ड के अंदर अगर हम चार्ज रखें फोर्स एक्सपीरियंस करेगा। अब अगर वो पॉजिटिव चार्ज हुआ तो वो इलेक्ट्रिक फील्ड के दिशा में फोर्स एक्सपीरियंस करेगा, ठीक है। और अगर वो नेगेटिव चार्ज हुआ तो इलेक्ट्रिक फील्ड के उल्टी दिशा में, विपरीत दिशा में वो फोर्स एक्सपीरियंस करेगा। अब देखो यहाँ पे है प्लस क्यू चार्ज, तो इसके ऊपर जो फोर्स लगेगा उसका वैल्यू होगा QE, ये भी मैंने बताया था पिछले क्लास में। तो <clears throat> plus Q के ऊपर <coughs> सॉरी प्लस क्यू के ऊपर जो फोर्स लगेगा वो है QE, और इसका डायरेक्शन देखो same as the direction of electric field, electric field जिस दिशा में है उसी दिशा में इसका होगा। और ये जो माइनस क्यू है इसके ऊपर भी सेम फोर्स लगेगा QE, but in opposite direction, ठीक है, उल्टी दिशा में। ये देखो इस तरफ है इलेक्ट्रिक फील्ड, इस तरफ है QE। तो यहाँ पे देखो दो इक्वल एंड अपोजिट फोर्सेस यहाँ पे काम कर रहे हैं dipole के ऊपर। तो अगर हम नेट फोर्स इसमें निकालें कि नेट फोर्स कितना है, तो बेसिकली वो ज़ीरो होगा, क्योंकि एक फोर्स है इधर, एक फोर्स है इधर, तो दोनों इक्वल एंड अपोजिट, तो फिर नेट फोर्स ज़ीरो होगा। नेट फोर्स ज़ीरो का मतलब ये है कि ये dipole का कोई ट्रांजिशन नहीं होगा। ट्रांजिशन मतलब सॉरी ट्रांसलेशन, मतलब एक जगह से दूसरे जगह पे ये नहीं जाएगा।
ठीक है, फोर्स लगने का मतलब होता है एक जगह से दूसरी जगह जाना नॉर्मली, तो ये नहीं होगा। तो फिर क्या होगा, यहाँ पे होगा रोटेशन। ठीक है, यहाँ पे कोई ट्रांसलेशन नहीं होगा because net force is zero. तो यहाँ पे होगा क्या, यहाँ पे होगा रोटेशन। तो देखते हैं क्या होता है, थोड़ा यहाँ पढ़ते हैं। तो देखो यहाँ पे वही बताया था, माइनस क्यू के ऊपर इतना चार्ज माइनस क्यू ई, और ये है प्लस क्यू ई, और two equal and parallel forces. तो यहाँ पे क्या होगा, एक टॉर्क जनरेट होगा। टॉर्क क्या है, देखो फोर्स क्या करता है, अगर कोई भी वस्तु है उस पर अगर हम फोर्स अप्लाई करते हैं तो उसका ट्रांसलेशन होता है, एक जगह से दूसरी जगह जाता है, लेकिन टॉर्क उसको रोटेट करता है। ठीक है, यहाँ पे जैसे देखो dipole जो है, इधर एक फोर्स और इधर एक फोर्स। ठीक है, एक मान लो एक रॉड है, तो इधर एक हमने एक फोर्स लगा, इधर एक फोर्स लगा, तो क्या होगा, ये ऐसे रोटेट हो जाएगा। तो दो equal and opposite forces अगर है तो उसमें कोई नेट फोर्स नहीं है, लेकिन एक टॉर्क काम करेगा। टॉर्क बेसिकली चीज़ों को रोटेट कराता है। ठीक है, रोटेशनल मोशन में, ट्रांसलेशनल मोशन में फोर्स जो काम करता है, रोटेशनल मोशन में टॉर्क वो काम करता है। तो अगर टॉर्क अप्लाई हुआ तो बॉडी का रोटेशन होगा। तो हम देखते हैं फिर, अब देखो टॉर्क कैसे निकालते हैं। तो टॉर्क निकालते हैं ऐसे कि आइदर फोर्स, मतलब कोई भी एक फोर्स दोनों फोर्स में से, जैसे यहाँ पे minus Q E plus Q E, basically Q E है फोर्स का magnitude, into perpendicular distance between the two forces. ठीक है, तो यहाँ पे जैसे फोर्स तो है क्यू ई, अब ये जो दोनों फोर्स है, ये क्यू ई माइनस क्यू, इसके बीच में परपेंडिकुलर डिस्टेंस कितना है। तो देखो ये जो वेक्टर का लाइन है, इसको हम अगर यहाँ तक एक्सटेंड करें, क्योंकि ये एक लाइन है तो हम इसका डायरेक्शन बिल्कुल इसी दिशा में है और इसका डायरेक्शन बिल्कुल इस दिशा में है, इस स्ट्रेट लाइन में है। तो इन दोनों के बीच में जो ये जो डिस्टेंस है ये है परपेंडिकुलर डिस्टेंस। ठीक है, तो ये हमको निकालना है ए एन। तो यहाँ पे देखा है Q E into A N, Q E हो गया फोर्स और ए एन है perpendicular distance between the two forces. तो अब अगर डायग्राम को देखोगे, इस डायग्राम को, तो यहाँ से साइन थीटा क्या होगा, यहाँ से हम साइन थीटा निकाल सकते हैं। देखो ये एंगल थीटा है तो ये भी एंगल थीटा होगा, क्योंकि ये है ऑल्टरनेट एंगल, ऐसे जेड की तरह होता है ऑल्टरनेट एंगल। तो ये अगर थीटा होता है तो ये हो गया इसका, अगर साइन थीटा निकालते हैं तो हो जाएगा <clears throat> ये तुम्हारा परपेंडिकुलर बाय हाइपोटेनस, यानी कि A N by A B. तो यहाँ पे लिखा हुआ है मैंने sine theta equal to A N by A B, मतलब ये dipole, मतलब 2a इसका लेंथ है, ये देखो 2a, तो ये है फिगर से हमको ये मिला है। तो यहाँ से ए एन का वैल्यू आ जाएगा 2a sine theta.
तो यहाँ पे जो एन का है उसमें 2a sine theta हम पुट कर देंगे, ठीक है। तो Q E into 2a sine theta, तो Q into 2a E sine theta, तो बेसिकली टाउ इक्वल टू हमको मिल जाता है P E sine theta. P कैसे? क्योंकि ये जो Q into 2a है ये है इलेक्ट्रिक dipole मोमेंट, ठीक है, क्यू चार्ज इंटू डिस्टेंस, ठीक है, ये है इलेक्ट्रिक dipole मोमेंट, तो इसलिए ये Q into 2a ये हमने लिख दिया P, तो टाउ इक्वल टू हो गया P E sine theta, इसको कहते हैं टाउ, ठीक है, टाउ इसका नाम है इस सिंबल का, और इसको कहते हैं टॉर्क, ठीक है। तो देखो टॉर्क ऑन the dipole, तो ये है इसका टॉर्क का एक्सप्रेशन। अब बेसिकली देखो टॉर्क होता है एक वेक्टर क्वांटिटी, तो अगर वेक्टोरियली हम लिखें तो इसको ऐसे लिख सकते हैं tau equal to P cross E, यह है क्रॉस प्रोडक्ट, ठीक है। क्रॉस प्रोडक्ट के बारे में मैंने क्लास 11 में पढ़ाया था। तो बेसिकली टाउ है एक वेक्टर क्वांटिटी, ठीक है, P भी एक वेक्टर है dipole मोमेंट, और E भी एक वेक्टर है इलेक्ट्रिक फील्ड इंटेंसिटी, तो ये हो गया इसका वेक्टर एक्सप्रेशन, ठीक है। तो बस इस नोट को भी पढ़ लेना, वही कि लिखा हुआ है कि यहाँ पे टॉर्क तो काम कर रहा है, लेकिन अगर क्वेश्चन में पूछे कि नेट फोर्स कितना है तो ऑलवेज जीरो होगा, क्योंकि यहाँ पे कोई फोर्स नहीं लग रहा है, ठीक है, यहाँ पे सिर्फ टॉर्क लग रहा है, ठीक है, फोर्स नहीं है। और मैक्सिमम टॉर्क कितना होगा जब थीटा इक्वल टू 90 डिग्री होगा, ठीक है, क्योंकि साइन 91 होता है, तो तब टॉर्क मैक्सिमम होगा tau max equal to P। और यहाँ पे एक छोटा सा क्वेश्चन है, ठीक है, बेसिकली dipole के बारे में दिया हुआ है और इलेक्ट्रिक फील्ड दिया हुआ है और एंगल बता दिया है, थीटा बता दिया है, तो यहाँ पे कितना टॉर्क होगा, टॉर्क ऐसे क्वेश्चन एग्जाम में पूछते रहते हैं, ठीक है। तो इसको कर लो, बहुत ही आसान है, बस फॉर्मूला में पुट कर दो जो वैल्यूज़ है, और यूनिट को याद रखो ज़रूर कि न्यूटन मीटर इसका यूनिट है टॉर्क का, टॉर्क का यूनिट होता है न्यूटन मीटर, ये याद रखो। तो ये क्वेश्चन कर लेना, अपने कॉपी में लिख लेना। अब हम क्या करेंगे, एक और प्रॉब्लम को डिस्कस करते हैं। ये एक न्यूमेरिकल प्रॉब्लम है, ठीक है, इलेक्ट्रिक फील्ड इंटेंसिटी के बारे में ये एक प्रॉब्लम है। तो यहाँ पे क्या है, क्या लिखा हुआ है देखते हैं कि ये तीन चार्जेस है, देखो +10 coulomb, +10 coulomb, +10 coulomb, और यहाँ पे कुछ नहीं है। तो ये जो ओ पॉइंट है इसके बिल्कुल क्रॉसिंग ऑफ the diagonal, जो इंटरसेक्शन पॉइंट है ऑफ the two diagonals, उस पॉइंट पे कितना इलेक्ट्रिक फील्ड होगा ये हमको निकालना है। तो देखो electric field due to a point charge, इसका हमको एक्सप्रेशन पता है, वो है 1/4 pi epsilon 0 q by r square, ये इसका वैल्यू है। तो यहाँ पे तीन चार्ज जो है इसके लिए अलग अलग करके हमें निकालना पड़ेगा कि इलेक्ट्रिक फील्ड कितना हो रहा है ओ पॉइंट पे। तो यहाँ पे देखो बेसिकली ये जो +10 के लिए यहाँ पे जो फील्ड होगा उसका डायरेक्शन होगा OC की तरफ, ठीक है, उसका डायरेक्शन होगा OC की तरफ, क्योंकि मैंने बताया था कि यहाँ पे मान लो एक +1 चार्ज है, यूनिट पॉजिटिव चार्ज, तो उसका जो डायरेक्शन है वो रिपल्सन होगा, क्योंकि ये भी प्लस है और ये भी मान लो +1 है, तो रिपल्सन होकर इधर को जाएगा सी की तरफ, तो इधर उसका डायरेक्शन होगा। और ये वाला जो +10 चार्ज है इसके लिए जो इलेक्ट्रिक फील्ड होगा वो इधर होगा, उसका डायरेक्शन OC की तरफ। और ये दोनों बिल्कुल इक्वल एंड अपोजिट होगा, क्योंकि देखो बिल्कुल सेम चार्ज है 10 कूलम 10 कूलम और डिस्टेंस भी सेम है, ये एक स्क्वायर है, तो ये दोनों कैंसिल हो जाएगा। फिर बचा कौन रह जाएगा, ये वाला, ये बी पॉइंट पे जो +10 चार्ज है इसके लिए जो इलेक्ट्रिक फील्ड होगा यही होगा नेट फील्ड। तो इसके लिए ये देखो मैंने EB यहाँ पे लिखा हुआ है, तो EB, तो यहाँ पे जो BO इसका वैल्यू पहले निकाल लेते हैं। यहाँ पे देखो ये आर्म लेंथ दिया हुआ है √8 सेंटीमीटर, ठीक है, मतलब ये जो स्क्वायर है इसका एक एक आर्म है √8 मीटर, सॉरी √8 मीटर। तो BO कितना होगा इसका वैल्यू, इसका होगा हाफ BD, BD का हाफ होगा। अब BD क्या है, ये पिथागोरस जो रूल है उसके हिसाब से root of r of this square plus this square होगा, तो रूट ऑफ √8 का स्क्वायर प्लस √8 का स्क्वायर, यानी कि √16, यानी कि ये हो जाएगा 4, यानी कि 2 से कट जाएगा, तो ये हुआ 2 मीटर। तो बेसिकली BO जो इसका वैल्यू हमको मिल गया है 2 मीटर। तो अब क्या करेंगे, सिर्फ इस B के ऊपर जो चार्ज है +10 कूलम, इसकी वजह से कितना इलेक्ट्रिक फील्ड होगा वो हम देख लेंगे। तो वो बेसिकली ये होगा 1/4 pi epsilon 0 Q by BO square, ठीक है। तो अब देखो इसका वैल्यू मैंने बताया था SI में क्या होता है, 9 × 10⁹, Q का वैल्यू है 10 कूलम, देखो 10, और ये जो BO का वैल्यू हमने अभी अभी निकाला 2 मीटर, तो 2 का स्क्वायर, और ये है यूनिट इलेक्ट्रिक फील्ड का यूनिट न्यूटन पर कूलम। तो इसको अगर कैलकुलेट करोगे तो ये हमको मिल जाएगा ये 2.25 × 10⁻10 न्यूटन पर कूलम, ये हमको मिल जाएगा। तो ये हो गया एक प्रॉब्लम, ये बहुत ही इंपॉर्टेंट प्रॉब्लम है, इसको ज़रूर ध्यान से याद रखो और इसको अच्छे से प्रैक्टिस कर लो, बहुत ही इंपॉर्टेंट प्रॉब्लम है। एक और लास्ट में हम प्रॉब्लम देखेंगे इसमें, इसको देखते हैं। 2 point charges of +5 into this coulomb and +20 into this are separated by distance 2 meter. Find the point on the line joining them at which electric field intensity is 0. तो इसमें बेसिकली क्या कहा जा रहा है कि दो चार्ज हैं, देखो इस ए पॉइंट पे है Q1 charge this, B point पे है Q2 charge this, और इसके बीच में जो डिस्टेंस है वो दिया है, मान लो डिस्टेंस है r, ठीक है, r basically दिया है 2 मीटर। तो यहाँ इन दोनों पॉइंट्स के बीच में, in line between the line joining them, इसके बीच में, बीच का जो लाइन है उसमें एक पॉइंट होगा जहाँ पे नेट इलेक्ट्रिक फील्ड 0 होगा, तो वो पॉइंट हमको यहाँ पे निकालना है, ठीक है। यानी कि उस पॉइंट पे क्या होगा कि ये जो चार्ज है उसकी वजह से जो इलेक्ट्रिक फील्ड होगा और ये जो चार्ज है उसकी वजह से जो इलेक्ट्रिक फील्ड होगा वो दोनों कैंसिल कर जाएंगे। तो इस डायग्राम को देखो बेसिकली, तो ये जो E1 है ये है इस पॉइंट की, ये Q1 की वजह से जो इलेक्ट्रिक फील्ड जनरेट होता है वह E1। इसका डायरेक्शन इधर कैसे हो गया, वही मैंने बताया था, जो यहाँ पे मान लो एक +1 चार्ज है तो ये भी प्लस और ये भी प्लस, तो रिपल्सन होकर इधर को जाएगा इसे बी की तरफ, तो इसलिए इधर हो गया E1 का डायरेक्शन। अब ये जो Q2 के लिए जो इलेक्ट्रिक फील्ड होगा वो पॉइंट पे, उसका डायरेक्शन सिमिलरली होगा E2, मतलब इधर लेफ्ट साइड में होगा। अब E1 equal to अगर E2 होता है तो ही ओ पॉइंट पे नेट इलेक्ट्रिक फील्ड जीरो होगा। तो हमको क्या करना है, E1 equal to E2 कर देना है। तो ठीक है, करते हैं। और इसके लिए जैसे कि पोजीशन हमको निकालना है तो मान लो A point से O का डिस्टेंस है x, ये हमने मान लिया, ठीक है, कि A point से O का डिस्टेंस है x मान लिया। तो ये कितना होगा, r minus x होगा, क्योंकि ये टोटल हमने r मान लिया है, तो ये हो जाएगा r minus x। अब चलो E1 और E2 का वैल्यू निकालते हैं, ठीक है। तो E1 E2 का वैल्यू क्या होगा, देखो यहाँ पे वही सब लिखा हुआ है कि will be zero, E1 और E2 equal in magnitude and opposite in direction, ठीक है, यही होगा अगर जीरो करना है। तो बेसिकली देखो E1 और E2 को हमको इक्वल करना है, तो E1 का वैल्यू कितना होगा, 1 by this Q1 by AO square, ठीक है, ये है Q1 और ये है AO, ठीक है, वही फॉर्मूला, तो ये हो गया। और इक्वल टू ये है E2 का value 1 by 4 pi epsilon 0 Q2 by BO square, क्योंकि BO देखो ये डिस्टेंस है, तो ये हो गया E2 का वैल्यू। तो अब देखो 1 बाई 4 पाई एप्सिलॉन 0 तो सबसे कट जाएगा, Q1 का वैल्यू दिया हुआ है, Q2 का वैल्यू दिया हुआ है, पुट किया हुआ है, और AO का वैल्यू है x, तो यहाँ x square हो गया। BO का वैल्यू है 2 माइनस एक्स, क्योंकि यहाँ r minus x जो है, अब r equal to है 2, तो ये हो गया 2 माइनस एक्स, तो 2 माइनस एक्स का स्क्वायर। अब दोनों तरफ से इसको थोड़ा कैलकुलेशन करते हैं, तो 4x square equal to this, इसका रूट निकालोगे तो 2x equal to आएगा प्लस माइनस 2 माइनस एक्स, है ना। रूट अगर कर दोगे तो प्लस माइनस लिखना ज़रूरी है, क्योंकि प्लस कोई भी क्वांटिटी का स्क्वायर वो भी पॉजिटिव होता है और माइनस कोई भी क्वांटिटी का स्क्वायर वो भी पॉजिटिव ही होता है। तो इसलिए जब हम रूट को हटा देंगे तो प्लस और माइनस दोनों ही वैल्यू पॉसिबल हैं। तो ये अगर हुआ तो एक काम इसके बाद क्या करना है कि प्लस को लेके कैलकुलेट करो तो एक वैल्यू आएगा, माइनस को लेके कैलकुलेट करो तो एक अलग वैल्यू आएगा। तो इसको थोड़ा सा और सोल्व करोगे तो हमको x equal to मिलेगा 2/3 मीटर और -2 मीटर, यानी कि अगर प्लस लोगे तो एक वैल्यू निकलेगा, माइनस लोगे तो एक वैल्यू निकलेगा। लेकिन यहाँ पे देखो लिखा हुआ है कि -2 metre is not valid solution. क्यों? क्योंकि -2 मीटर जो है ये दोनों पॉइंट्स के बीच में नहीं होगा, है ना, दोनों पॉइंट्स के बीच में नहीं हो सकता।
फिर इस पे होगा कि हाँ, तो -2 इसलिए वैलिड सोल्यूशन नहीं होगा क्योंकि ये ए और बी के बीच में नहीं होगा, ठीक है। ए और बी के बीच में जो होगा वो होगा 2/3, ठीक है। ये 2/3 मीटर यही हो सकता है। अगर -2 मीटर हो जाएगा तो ये उल्टी दिशा में चला जाएगा, कहीं इधर इधर चला जाएगा, लेफ्ट साइड में उसका पोजीशन हो जाएगा -2, तो ये सोल्यूशन पॉसिबल नहीं होगा क्योंकि वो इधर नहीं हो सकता, तो क्योंकि इसके बीच में सिर्फ होगा ये वाला 2/3 मीटर। तो यही होगा इसका आंसर कि 2/3 मीटर में रखते हैं। तो आज का लेक्चर यही तक था। कुछ प्रॉब्लम्स हमने डिस्कस किए और ये वाला डिस्कस किए इलेक्ट्रिक फील्ड के बारे में। तो <clears throat> तुम लोग भी पढ़ाई करते रहो और जो क्लास में मैं पढ़ा रहा हूँ उसका नोट्स बना लेना, जहाँ जहाँ मार्क किया हुआ है इस मार्क वाले जगह से, जहाँ जहाँ मैंने मार्क किया हुआ है इस मार्क वाले जगह से कर लेना, नोट्स बना लेना, ठीक है। और ये इसका पीडीएफ मैं अपने टेलीग्राम चैनल में दे दूंगा। टेलीग्राम चैनल का लिंक में यहाँ पे यूट्यूब वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन में रहता है, तो वहाँ पे मैं लिंक दे दूंगा, वहाँ से डाउनलोड कर सकते हो पीडीएफ। तो यही बात है। अगर कोई सवाल है तो मुझसे पूछ सकते हो, <clears throat> कमेंट कर सकते हो। और चैनल को सब्सक्राइब कर लो ताकि बाकी वीडियो का नोटिफिकेशन मिल जाए, अगर नहीं मिलता है दूसरी जगह से। तो ठीक है, फिर आज के लिए इतना ही। तो पढ़ाई करते रहो अच्छे से, घर पे ही रहो, अभी लॉकडाउन चल रहा है लेकिन पढ़ाई रुकना नहीं चाहिए, ठीक है, पढ़ाई करते रहो। ओके।